सबसे पहली चीज में बताना चाहूंगा कि आप कोर्ट में if, but, यद्य इस अरह के सब्द प्रियोग ना करें मालने ऐसे सब्द जो भविस्ट के बारे में चर्चा कर रहे हैं जैसे सायद यद ऐसा हुआ होता तो ऐसा हो जाता इस तरह के सब्दों का प्रियोग ना करें और दोस्तो मुख्य बात यह है कि आप अपना जो भी बात बताए वो निगेटिव ना बताए निगेटिव सब्दों का प्योग आपके लिए नुकसां दायेक होगा, आप के केस के लिए नुकसां दायेक होगा आप हमेशा पाजिटिव बात करें उसी बात को इस तरीके से कहें कि वो सकारात्मक लगे उस बात को निगेटिव तरीके से पेश ना करें ना निगेटिव बात को सामने आने दें निगेटिव बात सामने आने से आपका case, आपका व्यक्तित, आपका चरित्र वहाँ पर down हो जाएगा और वो आपको नुक्सान पहुंचाएगा दोस्तों एक और महित्पूर बात है कि चत साहब जब सामने हो तो ऐसी स्थिति आती है कभी-कभी आपसे कोई बात पूछ सकते हैं तो जब आप उसका उत्तर दें तो बहुत दीरे ना बोलें और बहुत तेज ना बोलें बहुत दीरे बोलना भी नुक्सान दायक है वहुत तेज बोलना भी आपके लिए नुक्सान दायक है आप वहाँ भाषन देने से बचें पोर्ट रूम में आप भाषन कता ही न दें और ना ही आप हीरो बनने की कोशिश करें आपका भाषन देना, आपका हीरो बनना ये नुकसान पहुचा सकता है और एक चीज़ और है आप कोई चिलाने बाली बात या कोई मुहाबरे भरी बात पोर्ट में ना कहें जिससे किसी दूसरे ब्रति पर कोई परहाओ पड़े और विसेश तावर पर आप जज साहब से बहस करने से बचें ऐसी इस्तिती ना आने दें कि जज साहब से आपकी बहस हो वो कुछ कह रहे हों आप उसका उत्तर वहीं देते चले गा और उसमें बहस जैसी होने लगे उनकी बात को काटे नहीं उस बात को धीरे से आप इस तरीके से बता सकते हैं कि साहब सत्ता ये है या ज़साहब सही बात ये है और अपनी बात कहें जो उसको काटना उसित नहीं है और आप को निगेटिव बात न करें और संयमित बात करें पड़लब आपको जितनी बात बतानी है वो इस तरीके से कहें जिसे संञ्यम में कही जाती है, आप चुठुले ना कहें, चुठुला या कोई ऐसी ब्यंग भरी बात ब्यंग आत्मक पता चले कि आप ऐसा को ब्यंग कर देते हैं कि वो आपके निगेटिउ चला जाता है, ब्य सुनी के बाद ये कहने लगते हैं कि साफ हमें भी सुन लो, तो वहाँ पर आपका ये निगेटिव डिप्रिजेंटेशन जाता है, वकील साफ को फीस दी है, और इसके बाद आपकी ही बात वकील साफ कहे रहे हैं, और आप वहां खड़े हो करके अगर ये कहते हैं कि आप हमें भी सुन लिया जाए तो आपको ही तो सुना गया है आपकी बात वकील साहब के माव्यम से सुनी गई है और फिर आपके यह कहने का उद्देश कि साहब हमको भी सुन लिया जाए मुझे लगता है निरर ठक है तो ज़से आप तुरंट कहेंगे कि आपने इनी वकील साब को तो किया है उनका वकालत नामा आपने साइन किया है वकील साब को फीज दी है तो आप लिए कुछ दूआ गया तो ऐसी इस्तिती में आप यह ना कहें कि हमें भी सुन लिया जाए आप अपने वकील साब को पहले से ही बिल्कुल फिट इस्तिती में रखें सारी इस्तिती बता दें अपना जो भी डिफेंस हो सकता है बचा हो सकता है चुकि आप से ज़्यादा आप के मुकदमे के बारे में और कोई नहीं जानता आप वकील साब को जैसा बताएंगे कि साब यह यह इस्तिती थी ऐसा ऐसा हुआ था और यह मुकदमा है अब आप अपने ढम से प्रजेंट करिएगा चुकि वकील साब ने कानून की पढ़ाई पढ़ी है उनको जानतारी है कि हम किस तरीके से अर्गुमेंट करेंगे जिसका फाइदा आपको मिलेगा तो प्रियास यह करें कि अपने वकील साहब से आप इस तरीके से बात करें और उनको समझा दें पूरी बात बता दें तो वो जिस तरीके से प्रजेंट कर रहे हैं चुँकि वो आपके ही पक्षमी बाद करेंगे और ऐसा प्रजेंटेशन करेंगे जो आपको फेबर में जाए तो दोस्तो इस वीडियो में ये चुकि मुझे ऐसा लगा कि कुछ ऐसे सब्द हैं जैसे आप कहते हैं कि सायद ऐसा हुआ होगा मेरी जानकारी में नहीं है या ऐस तो है लेकिन ये इस तरीके के वर्ड कोर्ट में नहीं चलते हैं ये आपको नुक्सान पहुंचाएंगे तो दोस्तो मेरी जाय है इस तरीके के सब्द कोर्ट में प्रियोग ना करें नहीं सब्द में कोई बुराई नहीं है आप नहीं कह सकते हैं उस इस्कितिव में लेकिन वहाँ बात काटने के उद्देश से निगेटिव आप अपनी thinking दे रहे हैं वो आपके लिए नुकसान दायक है तो प्रियास करें कि आपकी बात निगेटिव पहलू में नहीं जानी चाहिए पाजिटिव पहलू में रखें और दोस्तो हमारी कुछ paid services है जिसको हमने description box में mention किया है अगर आप हमसे कोई जाय मस्मिरा या किसी case के बारे में चर्चा करना चाहते हैं तो आप हमें उस number पर phone कर सकते हैं हमने उसको description box में डाल दिया है नमस्कार